नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं कि सभी लोग ठीक होंगे। लेटेस्ट अपडेट लगातार चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुँच रही होगी। नियोजित शिक्षकों को मिलेगा वेतन संरक्षण का लाभ, ये बात जो है वो कही जा रही है। सबसे पहले आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएँ और ढेर सारी बधाई। आप सभी को ज्ञात है कि आज दीपावली का पर्व है और सभी शिक्षक अपने घरों पर मौजूद हैं। ऐसे में हम यही दुआ करते हैं सभी से कि भाई माँ लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश करें और सुख शांति आपके घर में बनी रहे। साथ ही साथ जिस क्षेत्र में आप कार्य कर रहे हैं दुगनी प्रगति के साथ आप आगे बढ़ें। जो भी आपकी मांगे हैं उस पर सरकार जो है उन मांगों को सुने, उस पर विचार करे और उन मांगों को जो है पूरा करे। तो कहीं ना कहीं नियोजित शिक्षकों की मांग रही है कि अगर उन्हें, उन्होंने सक्षमता परीक्षा दी है तो उनको वेतन में वृद्धि का लाभ दिया जाए। और सुनने में ये भी आ रहा है कि जल्द से जल्द मोदी सरकार जो है 2025 में जो है आठवां वेतन आयोग लागू करने वाले हैं। इसके तहत आपको वेतन में देखने, बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और जो वेतन है वो आपका सत्तर से अस्सी हज़ार के बीच प्रति माह वेतन जा सकता है, क्योंकि फीडबैक मेंट्री जो फिटमेंट मैट्रिक्स है उसमें अभी आप देख सकते हैं थ्री पॉइंट ज़ीरो के आसपास है। ये बढ़ोतरी होकर फोर पॉइंट टू एट पहुँच जाएगा, जिससे कि आपके वेतन में बम्पर बढ़ोतरी होगी। तो देख सकते हैं दोस्तों, नियोजित शिक्षकों को मिलेगा वेतन संरक्षण का लाभ। ये बात कहा जा रहा है कि राज्य में बिहार लोक सेवा आयोग की लिखित परीक्षा से जो लोग पास हो, यानी कि जिन्होंने भी सक्षमता परीक्षा दी है, आ, लिखा यहाँ पे कि लिखित परीक्षा के आ, कहा गया है कि जिन्होंने दी है परीक्षा के आधार पर होने वाले जिला संवर्ग के शिक्षकों की नियुक्ति में नियोजित शिक्षकों का वेतन संरक्षण का जो है वो लाभ दिए जाने की प्रबल संभावना है। आप देख सकते हैं मूल वेतन में बढ़ोतरी होगी और लिखा है कि लिखित परीक्षा में बैठने वाले नियोजित शिक्षकों के लिए वेतन संरक्षण का मामला इसलिए उठ खड़ा है क्योंकि राज्य सरकार द्वारा विद्यालय अध्यापकों के लिए जितना प्रारंभिक मूल वेतन तय हुआ है उस मूल वेतन में 16 से 17 साल तक पहले, आप देख सकते हैं कि 16 से 17 साल पहले जो बातें रखी गई थी नियोजित शिक्षकों के लिए, उसमें यही बात कही गई थी कि भाई जब आप परीक्षा देंगे और आप परीक्षा उत्तीर्ण करते हैं तभी जाके जो है आगे आपके वेतन में जो है वो बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि ये भी एक अच्छी खबर आ रही है नियोजित शिक्षकों भाइयों के लिए हमारे कि एक से पाँचवीं कक्षा के लिए विद्यालय अध्यापक का प्रारंभिक मूल वेतन पच्चीस हज़ार रुपये, छठी से आठवीं कक्षा के लिए विद्यालय अध्यापक का प्रारंभिक मूल वेतन आप देख सकते हैं कि उसमें कहा जा रहा है कि भाई बढ़ोतरी की बात कही जा रही है और इस पर डिस्कशन चल रहा है। देख सकते हैं कि फिलहाल डिस्कशन का काम भी चल रहा है, तो विचार एक संगठन कर रहा है, शिक्षा विभाग लगातार कर रहा है, विचार विमर्श भी कर रहा है कि भाई हम जो है बढ़ोतरी की जो है नियोजित शिक्षकों की सैलरी में करेंगे। क्या आगे लिखा है कि अंतिम निर्णय जल्द लिए जाने के आसार हैं। मामला जो है फिलहाल डिस्कशन के स्तर पर है, तो विभाग जो है वो कहीं ना कहीं डिस्कशन कर रहा है। लोक सेवा आयोग के लिखित परीक्षा में बैठने के लिए तय शर्तों के तहत नियोजित शिक्षकों के लिए अधिकतम उम्र सीमा में छूट का प्रावधान भी किया जाएगा।
तो बहुत सारी बातें जो है वो की जा रही हैं और दीपावली के शुभ अवसर पर शिक्षा विभाग अगर शिक्षकों के लिए कुछ करता है तो बहुत ही अच्छी दिवाली होगी उनके लिए और आने वाला समय भी उनका बेहतरीन होगा। क्योंकि हमारे भाई नियोजित शिक्षक बहुत लंबे अरसे से विद्यालयों में काम कर रहे हैं और एक बार ये भी मुद्दा उठा था कि समान काम के बदले समान वेतन दिया जाए तो कहीं ना कहीं वो भी मामला अभी विचाराधीन है और पटना हाईकोर्ट में है, लेकिन कहीं ना कहीं सत्तर से अस्सी हज़ार जो सैलरी बढ़ोतरी की बात है वेतन संरक्षण के बाद ज़रूर इसका लाभ मिलेगा। वहीं दूसरी ओर हम बात करें दोस्तों कि अगर आठवां वेतन आयोग लागू हो जाता है, जिसकी तैयारी चल रही है तो आठवें वेतन आयोग में आप देख सकते हैं कि फिटमेंट मैट्रिक्स जो है वो कितना बढ़ जाएगा। आप देख सकते हैं कि चार दशमलव दो आठ बढ़ जाएगा और मूल वेतन वाले जो अभ्यर्थी अठारह हज़ार पे कार्यरत हैं, उनका वेतन बढ़कर देख सकते हैं दोस्तों सत्तर हज़ार तक जाने की पूरी संभावना है। तो कहीं ना कहीं वेतन में तो बम्पर बढ़ोतरी है ही, आप दे सकते हैं। और बहुत सारी बातें जो है कहीं ना कहीं अब क्लियर हो रही हैं कि भाई four point two eight fitment matrix के हिसाब से जो है आपका जो वेतन सैलरी है वो तैयार होगा और डीए में बढ़ोतरी होगी, तमाम चीज़ों में बढ़ोतरी की बात कही जा रही है। तो आठवां वेतन आयोग जल्द ही आपका लागू होने वाला है। दूसरी ओर देखिए, वर्तमान अगर हम बेसिक सैलरी की बात करें तो जो शिक्षकों को दी जा रही है अलग अलग है, प्राइमरी लेवल, माध्यमिक लेवल। आप देखिए हर स्तर का बताना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाएगा, लेकिन जहाँ तक हम अनुमान लगा रहे हैं कि बारह हज़ार सात सौ पचास, आप तेरह हज़ार एक सौ पचास, तेरह हज़ार पाँच सौ पचास और तेरह हज़ार नौ सौ पचास आप देख सकते हैं। इस तरीके से चौदह हज़ार तीन सौ पचास, इस तरीके से जो है हम बात करें तो वर्तमान बेसिक जो है सैलरी है। वहीं हम बात करें कि दोस्तों जो आपका three point two eight fitment matrix है उसके अकॉर्डिंग सैलरी कितनी बनी थी, जो कि आपके सातवां वेतन आयोग की हम बात करें तो उसमें आपका 3.28 अभी आपका जो है फिटमेंट मैट्रिक्स के हिसाब से सैलरी देखिए इकतालीस हज़ार, तैंतालीस हज़ार, चवालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, अलग अलग हम बात कर रहे हैं जिन लोगों की सैलरी अलग अलग है, क्योंकि आप सभी को ज्ञात है कि भाई विद्यालय में जो शिक्षक कार्यरत हैं, जो लोग पहले से नियुक्ति पा चुके हैं जबकि सेम कक्षा को पढ़ा रहे हैं, तो उनकी जो सैलरी है वो पहले ज़्यादा है क्योंकि उनकी नियुक्ति पहले हुई थी। तो इस तरीके से देख सकते हैं कि आप, आप उसके बाद आप देखिए कि दोस्तों अगर आपका फिटमेंट मैट्रिक्स 4.28 हो जाता है तो सैलरी कितनी जा रही है आप देख सकते हैं। अलग अलग शिक्षकों के आप खुद देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि दोस्तों यहाँ पे जो पूरी वृद्धि जो की जा रही है आप देख सकते हैं, इसको देखिए आप यहाँ पे आ, कि भाई कितनी कितनी जो है यहाँ पे वृद्धि जो हो रही है चौवन हज़ार पाँच सौ सत्तर देख सकते हैं। तो यहीं से अगर हम आगे बढ़ें तो और हम देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे जिसका मूल वेतन देखिए बयालीस हज़ार दो सौ सत्तर पचास रुपये है, उनका मूल वेतन दे सकते हैं कितना बढ़ोतरी हो जाएगा ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि जो आपका फिटमेंट मैट्रिक्स है उसके बाद आप जो बढ़ोतरी हो रही है देख लीजिए एक लाख अस्सी हज़ार आठ सौ तीस रुपये आप देख सकते हैं यहाँ पे। और बेसिक जो जाएगा वो जाएगा आपका छियानवे हज़ार तीन सौ तीस रुपये। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी बढ़ोतरी हो रही है, जिसका कि इस समय वेतन देख सकते हैं बयालीस हज़ार दो सौ पचास है। तो फिर मैट्रिक्स में बढ़ोतरी के बाद आप देख सकते हैं कि भाई जो आपके आठवां वेतन आयोग की बात की जा रही है उसके बाद सैलरी में जो है बम्पर बढ़ोतरी हो रही है। तो दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिए, लेटेस्ट के चैनल के माध्यम जुड़े रहिए। इस वीडियो में इतने धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।